आज के इस वीडियो में हम लोग संविधान शब्द का अर्थ, परिभाषा और भारतीय संविधान का निर्माण कैसे हुआ इसके बारे में गहराई से अध्ययन करेंगे। मुझे लगता है कि इस वीडियो को सभी भारतीयों को देखना चाहिए, क्योंकि भारत का जो शासन है वो संविधान के अनुसार चलाया जाता है। तो संविधान क्या है इसकी जानकारी सभी को होनी चाहिए। तो आइए लेक्चर शुरू करते हैं और समझते हैं। संविधान, जिसे अंग्रेजी में constitution कहा जाता है। सबसे पहले हम समझेंगे कि संविधान शब्द का अर्थ क्या होता है। तो ध्यान दो, संविधान शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, सम और विधान। सम का अर्थ होता है बराबर या एक समान, तथा विधान का अर्थ होता है नियम कानून। तो याद रखना, संविधान शब्द जो है वो दो शब्दों से मिलकर बना है। पहला शब्द है सम और दूसरा शब्द है विधान। सम का मतलब होता है बराबर या एक समान, विधान का अर्थ होता है नियम कानून, अर्थात वह नियम कानून जो सभी नागरिकों पर एक समान लागू हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे संविधान कहते हैं। तो ये था संविधान शब्द का अर्थ। अब आइए हम देखते हैं संविधान की परिभाषा क्या होती है। तो ध्यान दो, संविधान एक ऐसा लिखित दस्तावेज होता है जिसके द्वारा किसी भी देश में शासन व्यवस्था चलाई जाती है। तो याद रखना, संविधान क्या होता है? संविधान एक लिखित दस्तावेज होता है। दस्तावेज का मतलब होता है किताब। तो भारतीय संविधान कैसा है? भारतीय संविधान एक किताब के रूप में है, यानी एक लिखित स्वरूप में है। तो भारत का जो भी नियम कानून है वो एक किताब में लिखी हुई है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? संविधान कहते हैं। और उसी किताब के अनुसार जो है देश की शासन व्यवस्था चलाई जाती है। तो ध्यान दो, संविधान एक ऐसा लिखित दस्तावेज होता है। दस्तावेज का मतलब होता है डॉक्यूमेंट या किताब होता है, जिसके द्वारा जो है किसी भी देश का शासन व्यवस्था चलाई जाती है। तो याद रखना, भारतीय संविधान जो है वो लिखित रूप में है, लेकिन कुछ ऐसे देश हैं जहां पे संविधान जो है लिखित रूप में नहीं होता है। समझ में आ गया? लेकिन भारतीय संविधान कैसा है? लिखित रूप में है, जिसके द्वारा जो है शासन व्यवस्था भारत की चलाई जाती है। तो संविधान में लिखा क्या होता है? तो ध्यान दो, संविधान में नियम, कायदे, कानून, सरकार की शक्तियां, अधिकार आदि के बारे में जो है विस्तार से लिखा होता है। अब हम चर्चा करेंगे कि भारतीय संविधान का निर्माण कैसे हुआ। 15 अगस्त 1947 को भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुई, लेकिन उससे पहले भारत पर जो है अंग्रेजों का शासन हुआ करता था। तो भारत की शासन व्यवस्था जो है वो अंग्रेजों के अनुसार चलाई जाती थी। तो जब भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुई, उस समय जो राजनीतिक पार्टियों से जुड़े लोग थे या समाज सेवक लोग थे, उन्हें एहसास हुआ कि जब भारत को स्वतंत्रता मिल ही गई है, क्यों ना हम अपने नियम और कानून के अनुसार भारत का शासन चलाएं।
तो इसके लिए उस समय के लोगों ने, जो समाज सेवक लोगों ने क्या किया, भारतीय संविधान का निर्माण करने के लिए समिति का गठन किया, यानी कमेटी बनाए। तो आप यहाँ पे ध्यान दो, भारतीय संविधान लिखने के लिए एक समिति बनाई गई। समिति का मतलब होता है कमेटी बनाई गई, जिसे संविधान सभा कहते हैं। तो भारतीय संविधान लिखने के लिए एक समिति या एक कमेटी बनाई गई, जिसे क्या कहते हैं, संविधान सभा कहते हैं। संविधान का काम, संविधान सभा का काम यह था कि भारतीय संविधान कैसे रहेगा, किस प्रकार से उसमें नियम कानून लिखा जाएगा। तो इसके लिए क्या हुआ, 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक हुई, जिसमें डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। तो याद रखना, जो ये डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा हैं, ये अस्थायी अध्यक्ष थे। तो याद रखना, 9 दिसंबर 1946 को क्या हुआ, संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी, यानी पहली बार सबको बुलाया गया, पहली बैठक हुई, पहली मीटिंग हुई, और उस मीटिंग में जो अध्यक्ष थे वो कौन थे, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे, जो कि अस्थायी सदस्य थे, यानी टेम्प्रोरी थे। क्यों इन्हें चुना गया? क्योंकि उस समय सबसे जो वरिष्ठ थे, सबसे ज्यादा उम्र जो था वो, वो किसका था, वो डॉक्टर सच्चिदानंद का था, इसीलिए उन्हें क्या किया गया, पहली बैठक का अध्यक्ष चुना गया। संविधान सभा की जो पहली बैठक थी उसका जो है मुस्लिम लीग ने विरोध किया, क्योंकि मुस्लिम लीग चाहती थी कि पाकिस्तान के लिए अलग से संविधान बनाया जाए। तो 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। तो ये परीक्षा के दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। यहाँ पे बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स आएंगे जो परीक्षा के दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं, तो थोड़ा ध्यान देना, ठीक है। तो 11 दिसंबर याद रखना है, 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को जो है संविधान सभा का अस्थाई यानी कि परमानेंट अध्यक्ष चुना गया। और संविधान सभा में कुल कितने सदस्य थे, याद रखना 299 सदस्य थे। तो परीक्षा के दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। तो संविधान सभा में कुल कितने सदस्य थे, 299 सदस्य थे। और अस्थायी अध्यक्ष के रूप में कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। ठीक है, आगे ध्यान दो। 29 अगस्त 1947 को प्रारूप समिति का गठन किया गया। प्रारूप समिति यानी कि एक ड्राफ्टिंग कमेटी बनाया गया कि यानी संविधान किस प्रकार रहेगा और उसका फॉर्मेट कैसा रहेगा, उसे हम लोग क्या कहते हैं, प्रारूप समिति यानी ड्राफ्टिंग कमेटी बनाया गया, इसका गठन किया गया, जिसके अध्यक्ष जो थे वो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर।
संविधान के निर्माण में अंबेडकर का अधिक योगदान होने के कारण उन्हें भारतीय संविधान का शिल्पकार कहा जाता है। तो याद रखना, जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी यानी कि जो प्रारूप समिति थी, उसके अध्यक्ष कौन थे? उसके अध्यक्ष जो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। और अंबेडकर ने क्या किया था? भारतीय संविधान के निर्माण में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और उनका योगदान भी बहुत ज्यादा था, इसलिए उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें भारतीय संविधान का शिल्पकार कहा जाता है, यानी कि the architect of Indian constitution कहा जाता है। किनको? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को। और ये क्या थे? ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष थे। आगे ध्यान दो, संविधान लिखकर पूर्ण होने में कुल जो है दो वर्ष, दो वर्ष मतलब होता है दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन का समय लगा था। तो संविधान को पूरा लिखने में कुल कितना समय लगा था? तो याद रखना दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन का समय लगा था भारतीय संविधान को लिखने में। और 26 नवंबर, ये तारीख याद रखना, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने उसको स्वीकार किया था। तो याद रखना, जब संविधान लिखकर पूरा हो गया तो संविधान सभा ने जो है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो संविधान था उसे स्वीकार किया गया था। इसलिए 26 नवंबर का जो दिन है वो संविधान दिवस के रूप में मनाया जा, मनाया जाता है, यानी कॉन्स्टिट्यूशन डे के रूप में मनाया जाता है। तो 26 नवंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? संविधान दिवस मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान जो है संविधान सभा द्वारा स्वीकार किया गया था। क्लियर हुआ? आगे समझो। 26 जनवरी उन्नीस सौ जो पचास है, इस दिन से देश का शासन चलना शुरू हुआ था। तो देश का शासन जो है संविधान के अनुसार जो है 26 जनवरी 1950 से चलना प्रारंभ हुआ था। यानी कि संविधान जो है कब लागू हुआ था? तो कब लागू हुआ था? याद रखना 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था और इसी दिन से देश का शासन चलना शुरू हुआ। इसलिए हम लोग जो है 26 जनवरी का जो दिन होता है उसे गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं, यानी कि रिपब्लिक डे के रूप में मनाया जाता है 26 जनवरी को। क्लियर हुआ? आगे बहुत ध्यान देने वाली बात है, मूल भारतीय संविधान जो है यानी कि जो ओरिजिनल जो भारतीय संविधान लिखा गया था उसे हम लोग मूल यानी ओरिजिनल, तो मूल भारतीय संविधान में कुल कितने भाग हैं? याद रखना, परीक्षा में बहुत पूछा जाता है। 22 भाग थे। 22 भाग मतलब 22 पार्ट थे, अलग-अलग पार्ट थे। पार्ट मतलब समझ लो कि लेसन हुआ करते थे, अलग-अलग ऐसे लेसन टाइप हुआ करते थे। और तीन पंचानवे यानी 395 अनुच्छेद। अनुच्छेद का मतलब होता है आर्टिकल, तो 395 आर्टिकल यानी तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद था। अनुच्छेद का मतलब क्या होता है, समझ लो टॉपिक होता है। जैसे हम लोग टॉपिक लिखते हैं ना पॉइंट वाइज, उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग अनुच्छेद कहते हैं। एवं आठ अनुसूचियां थी। अनुसूचियों का मतलब होता है शेड्यूल। ऐसे आठ अलग-अलग और टॉपिक थे, जो टॉपिक जोड़ा जाता है लास्ट में उसे हम लोग क्या बोलते हैं, अनुसूची यानी शेड्यूल बोला जाता है। तो ये मूल संविधान में बाईस भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थी। हालांकि बाद में संशोधन होते गए और कुछ जो है अनुच्छेद बढ़ गए और कुछ अनुसूचियां जो है इसमें बढ़ गई है। तो मेरा पढ़ाने का मकसद यह है कि आपका बेस जो है वो स्ट्रांग किया जाए। जब आपका बेस स्ट्रांग हो जाएगा तो आप हर एक कॉन्सेप्ट को अच्छे से सीख पाओगे, समझ पाओगे। मैंने एक प्लेलिस्ट बनाया है भारतीय संविधान एवं राजव्यवस्था। आप जाके वहां से पॉलिटिकल साइंस के जितने भी वीडियो हैं वहां पे देख सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अभी तक इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।